PNB घोटाले का आरोपी और भगोडा कारोबारी मेहुल चोक्सी को वापस एंटिगुआ भेजा जाएगा या फिर भारती एजंसियों को कस्टेडी दी जाएगी इस पर दॉमिनिका की अदालत आज यानि बुद्वार को फैसला करेगी पिछले अफ्टेज मेहुल चोक्सी एंटिगुआ से क्यूबा भागते वक्त दॉमिनिका में पकड़ा गया मेहुल चोक्सी के पास एंटिगुआ की इनागरित्ता है वहीं चोक्सी को वापस लाने के लिए CPI और ED की टीम में दॉमिनिका पहुच चुकी है दॉमिनिका की अदालत में PNB गोटालो के आरोपी मेहुल चोक्सी के प्रत्यपन मामले में भारतिय समय अनुसार शाम साड़ेचे से साथ बजे के बीस सुनवाई होगी इस दोरान अदालत फैसला करेगी की चोक्सी को वापस अंटिगुआ भेजा जाएगा या फिर भारत को उसकी कस्टेडी सौपी जाएगी पूर सीबीय निर्देशक एस्पी सिंग ने बताए कि इंटरपोल रेट कॉर्नर के अनुसार डॉमिनिका से मेहुल चोक्सी को किसी भी समय परत्यपन किया जा सकता है क्योंकि उसके पास वहाँ कोई कानूनी अधिकार नहीं लेकिन अगर डॉमिनिका की अदालत ने पाया कि चोक्सी का अपरन हुआ है तो वह वापस एंटिगुआ भेजा जाएगा जहां वो फिलाल नागरिक है बतादे कि बगोडा कारोबारी मेहुल चोक्सी 23 मई की शाम को अटिगुआ अस्तित अपने गर से गायाब हो गया था उसके बाद उसके लापता होने की रिपोर्ट दी गई हाला कि उसके पैचान के एक शक्स ने दावा किया कि वह क्यूबा भाग गया है मेहुल चोक्सी अंटिगुआ का नागरिक है और वो पानी के रास्ते भागने की फिराक में था लेकिन जैसे ही वे डॉमिनिका पोचा उसे अधिकारियों ने पकड़ लिया वहीं PNB गोटालेक आरोपी चोक्सी के वकीलों ने डॉमिनिका की कोट में बंदी प्रतिपक्षन याचिका डाली है 28 मई को डॉमिनिका की अधालत ने चोक्सी की याचिका सुपकार करते हुए सुनवाई पूरी होने तक उसे देश में ही रखने का आदेश दिया था अब देखना है होगा कि आशान वो क्या खैसला आता है और क्या अब अगोडा मेहुल्चोक्सी भारत वापसा पाएगा